तो nose piece की विड्थ जो आपने लेनी है वो है पंद्रह इंच। पंद्रह इंच से लेकर सोलह इंच तक आप इसकी चौड़ाई ले सकती हैं। तो पंद्रह इंच पर मैं मार्क लगाने के बाद इसको कट कर लूँगी। और इसकी लंबाई मैंने ली है थर्टी इंचेस, यानी हमारे पास जो टोटल फैब्रिक कट करनी है वो है थर्टी बाय फिफ्टीन इंचेस की fabric for the nose piece. चलें अब इसको कट कर लेते हैं। इसके बाद मैं फैब्रिक को लंबाई में इस तरह से फ़ोल्ड कर लूँगी। इसके बाद एक बार और फोल्ड कर लूँगी तो ये हमारा फोर फोल्ड हो जाएगा। तो ये हमारी फोल्डेड साइड है और ये ओपन साइड है। अब ओपन साइड से हमें ढाई इंच पर मार्क लगाना है और इसे कर्व शेप दे देनी है इस तरह से, और कर्व शेप देने के बाद इसको कट कर लेना है। कट करने के बाद हमारी जो ये दो लेयर हैं ऊपर वाली, उनको इस तरीके से ऊपर ले जाना है इस तरह से, और नीचे से ऊपर तक का जो गैप रहेगा वो मैंने साढ़े चार इंच लिया है, यानी nose piece की ऊपर वाली लेयर साढ़े चार इंच छोटी रहेगी। अब ओपन साइड की तरफ से मैं यहाँ पर कट लगा लूँगी, फिर हम इसको ओपन कर लेते हैं। इस hijab और nose piece को बनाना बहुत आसान है, तो आगे मैं इसको पहनने का तरीक़ा भी बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। अब जहाँ पर मैंने कट लगाए थे वहाँ पर मैं मार्क कर रही हूँ, क्योंकि हमने अपने nose piece को यहीं से फ़ोल्ड करना होगा। इसके बाद इसको टाई करने के लिए मैं स्ट्रिप्स कट कर लेती हूँ। ये मैंने एक लॉन्ग स्ट्रिप ली है, ये तकरीबन बीस इंच लंबी है। स्ट्रिप की चौड़ाई मैंने दो इंच ली है।
आप 10-10 इंच की दो स्ट्रिप्स भी ले सकते हैं। मैं इस, एक साथ इसको इस तरह डबल करके मोड़ लूँगी। इसके बाद मैं इसको दरमियान से कट करके दो स्ट्रिप्स बना लूँगी, दोनों 10-10 इंच की। इसके बाद हमने nose piece ले लेना है और उसको भी हमने सिलाई लगा के चारों तरफ से हैम कर लेना है। बिल्कुल बारीक बारीक सिलाई लगानी है, ज़्यादा मोटी सिलाई नहीं लगानी, बस क्वार्टर क्वार्टर इंच। अब यहाँ पर हमने जो cutting के टाइम मार्किंग की थी, यहाँ से ही हमने इसको पकड़कर फोल्ड कर लेना है इस तरह। इसके बाद हमने nose piece के साथ स्ट्रिप्स को अटैच करना है। तो स्ट्रिप्स की जो हमारी ओपन साइड थी उसको यहाँ पर हमने रख कर डबल सिलाई लगा लेनी है इस तरह से। दूसरी साइड पर भी हमने इसी तरह करना है। स्ट्रिप की ओपन साइड को हमने अंदर रखना है और अंदर रखने के बाद इस तरह से सिलाई लगा लेनी है डबल। इस तरह हमारा ये टू लेयर nose piece भी रेडी हो गया है और ये स्ट्रिप्स इसको टाई करने के लिए यूज़ होंगी। अब मैं आपको इस hijab को वेयर करने का तरीक़ा भी बता देती हूँ। इस फोरहेड पट्टी को इस तरह अपने सर पर पहनना है और इसके जो एंड्स हैं वो नेक पे पीछे जाकर टाई होंगे। hijab की लॉन्ग साइड को हम अपने सर के अराउंड इस तरह ले जाएंगे और पिन अप कर लेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट tutorial में। Thanks for watching.